दोस्तों welcome to quite knowledge. और आज की इस वीडियो में एक लैपटॉप को हम अपग्रेड करेंगे, जो कि यहाँ पर इस लैपटॉप में एक हार्ड ड्राइव है, उसको हम चेंज करके हम SSD लगाएंगे इसमें। तो SSD इस लैपटॉप में कैसे इंस्टॉल किया जाता है वो इस पूरा वीडियो में आप देखते रहिए। स्टेप बाय स्टेप हमने यहाँ पर पूरा डेमोन्स्ट्रेशन किया है कि कैसे आप एक पुराना लैपटॉप में एक SSD लगा के आप 10 टाइम फास्टर कर सकते हैं। ये कोई भी लैपटॉप में आप SSD को इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर हम HP का एक 15AY542TU model में यहाँ पर हम SSD change कर रहे हैं। तो पहले तो बैक पैनल से जो जो स्क्रू है सभी स्क्रू को आपको खोल लेना है। कई बार आपका लैपटॉप के पीछे कोई स्टिकर होगा तो उसके नीचे भी कुछ स्क्रू रह सकता है, तो वो आप चेक कर लीजिए कोई भी स्क्रू होता है क्या। किसी किसी लैपटॉप में पहले कीबोर्ड आपको खोलना पड़ता है, जैसे कि डेल का लैपटॉप में ऊपर जो कीबोर्ड है उसको आगे पहले डिटैच करना पड़ता है, उसके बाद आप बैक पैनल खोल सकते हैं। पर यहाँ पर इस HP laptop में कीबोर्ड फिक्स है, तो सिर्फ बैक पैनल खोलने से ही हमारा काम चल जाएगा। और किसी किसी लैपटॉप में पूरा डेडिकेटेड एक हार्ड ड्राइव का स्लॉट दिया होता है, सिर्फ उस पैनल को खोल के आप चेंज कर सकते हैं। वो पुराना लैपटॉप में वो फीचर्स दिया रहता था, अभी पूरा बैक पैनल को खोलना पड़ता है। तो हमने यहाँ पर एक कोई भी कार्ड आप ले लीजिए, जिसके हेल्प से आप जो साइड है उस कॉर्नर को आप थोड़ा सा प्रेस कीजिएगा तो जो क्लिप है वो क्लिप निकल के बाहर आ जाएगा और आपका जो बैक पैनल है वो आराम से ओपन हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारा बैक पैनल ओपन हो चुका है और यहाँ पर बहुत धूल जम गई है। तो मेरा रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप पहले तो बैक पैनल को और जो कंपोनेंट्स है वो क्लीन कर लीजिए कोई भी ब्लोअर से। तो अभी हम चेंज करेंगे हार्ड डिस्क को। दोस्तों यहाँ पर देखिए रैम और यहाँ पर देखिए हार्ड डिस्क है। सभी लैपटॉप में दो रैम स्लॉट दिया होता है, एक में रैम होता है और एक खाली रहता है। आप चाहे तो उस खाली स्लॉट में एक रैम ऐड कर भी सकते हैं। यहाँ पर हार्ड डिस्क का जो ब्रैकेट है उस ब्रैकेट का जो जो स्क्रू है यहाँ पर ध्यान से खोल लेना है। आप खुद से कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा ध्यान से करिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत स्मॉल स्मॉल पार्ट है जो कि कभी भी टूट सकता है और आपका लैपटॉप चलना बंद हो सकता है। तो बहुत ध्यान से ही आपको जो जो स्क्रू है वो खोल के जो भी प्लग है उसको आप डिटैच करिए। यहाँ पर देखिए जो साटा केबल है वहाँ पर हम डिटैच कर रहे हैं हार्ड डिस्क से। बहुत ध्यान से ही करना पड़ता है क्योंकि जो आपका जो चिप है वो चिप के साथ जो वायर जुड़ा हुआ है बहुत ही पतला होता है, कभी भी टूट सकता है। तो यहाँ पर देखिए हमारा लैपटॉप में WD 1 TB का हार्ड डिस्क था। जो जो ब्रैकेट का जो स्क्रू है वो भी हम खोल लेंगे, तो उस ब्रैकेट को हमको SSD में लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप चेक कर लीजिए जे कहाँ पर वो फिट बैठता था, तो इसी हिसाब से आपको SSD में भी उसी तरीके से आपको उस ब्रैकेट को फिट करना है।
दोस्तों हम यहाँ पर क्रूशियल का 240 GB का एक SSD use कर रहे हैं। ये आप फ्लिपकार्ट में 1500 का मिल जाएगा, कभी कभी ऑफ़र में 1200 का भी मिल जाता है। तो उस SSD में हम जो ब्रैकेट था उस ब्रैकेट को हम फिट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो ब्रैकेट था वो हमने लगा दिया है SSD में। तो यहाँ पर आपको ध्यान से बैठाना है और पहले तो आपका जो साटा पोर्ट है उसको आप कनेक्ट कर लेना है, बहुत ध्यान से करना है इसको। आपका साटा पोर्ट लूज रहेगा तो आपका बूट नहीं होगा आपका लैपटॉप में। तो आप ध्यान रखिए कि आपका जो साटा पोर्ट है वो प्रॉपर तरीके से कनेक्ट हो गया है SSD से। अभी जो स्क्रू है उस स्क्रू को आपको फिर से टाइट कर देना है। हमारा जो SSD था वो प्रॉपर तरीके से टाइट हो गया है। अभी जो बैक पैनल था वो फिर से हम लगा दे रहे हैं। प्रॉपर तरीके से प्रेस करेंगे तो जो क्लिप है वो अटक जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगा।
अभी दोस्तों यहाँ पर जब हम पावर बटन में क्लिक किए हैं तो यहाँ पर कुछ भी ऑन नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी बूटेबल डिस्क नहीं है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, तो पहले आपको बायोस में जाकर आपका जो लेजेसी मेमो में जो लेजेसी बूट ऑर्डर है उस लेजेसी बूट ऑर्डर को आपको चेंज करके पहले तो आपका जो इंटरनल हार्ड ड्राइव है उसको पहले ले आना पड़ेगा। अब हमने एक पेन ड्राइव को अटैच कर लिया है लैपटॉप में, जिसमें विंडोज़ 10 भरा है। अब देखिए इसको हमने जब बूटेबल पेन ड्राइव कनेक्ट किया है तो यहाँ पर विंडोज़ 10 इंस्टॉलेशन डायलॉग बॉक्स आ गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर से लैंग्वेज और जो करेंसी फॉर्मेट है उसको सिलेक्ट करके आपको विंडोज़ इंस्टॉल कर लेना है। विंडोज़ इंस्टॉलेशन का एक प्रॉपर वीडियो हमारे चैनल में मिल जाएगा आपको। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम उस लिंक को अटैच कर देंगे, जिसके ऐप से आप उस विंडोज़ इंस्टॉलेशन आप कंप्लीट देख सकते हैं, कैसे आप एक विंडोज़ 10 इंस्टॉल कर सकते हैं आपके पीसी में। तो ऐसे करके आपको विंडोज़ आपको इंस्टॉल कर लेना है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है, और अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता है एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।